लॉकडाउन और कोरोना संक्रमण के चलते कई फिल्मों की रिलीज टाली गई, वहीं कई को ओटीटी प्लेटफॉर्म्स पर रिलीज किया गया। कई ऐसी भी फिल्में हैं जिनकी शूटिंग देर से शुरू हुई। अब धीरे धीरे फिल्मों को सिनेमा घरों में रिलीज करने का सिलसिला शुरू हो रहा है। इस साल अक्षय कुमार की एक ही फिल्म रिलीज हुई, मगर आने वाला साल अक्षय कुमार के लिए काफी दिलचस्प होने वाला है। उनकी 6 फिल्में एक के बाद एक रिलीज के लिए तैयार है। अक्षय के पास कई बड़े प्रोजेक्ट्स हैं। उम्मीद है कि अक्षय की फिल्में बॉक्स ऑफिस पर जबरदस्त कमाई करेगी। इस साल अक्षय कुमार की सबसे बड़ी फिल्म यानी सूर्यवंशी रिलीज होने वाली थी, फिर इसके रिलीज को टाल दिया गया। अब ये फिल्म 2021 में रिलीज होगी। इस फिल्म में अक्षय कुमार पुलिस अधिकारी की भूमिका में नजर आने वाले हैं और इस फिल्म को रोहित शेट्टी ने बनाया है। ये बड़े बजट की फिल्म है जिसे मेकर्स ने रोक रखा था। अब इस फिल्म को हॉल में ही रिलीज करने का फैसला लिया गया है। इससे बड़ी कमाई की उम्मीद भी की जा रही है। अक्षय कुमार की दूसरी फिल्म जो 2021 में रिलीज होने वाली है वो है अतरंगी रे। इस फिल्म में अक्षय कुमार सारा अली खान के साथ नजर आएंगे। फिल्म के डायरेक्टर है आनंद एल रॉय। इस फिल्म में साउथ के बड़े स्टार धनुष भी अहम रोल में नजर आने वाले हैं। धनुष इससे पहले आनंद एल रॉय के साथ रांझना में भी मुख्य भूमिका कर चुके हैं। कोविड नाइन्टीन के चलते लॉकडाउन के बाद जैसे ही शूटिंग के लिए परमिशन मिली, वैसे ही अक्षय कुमार अपनी टीम के साथ शूटिंग पर निकल गए। वे विदेश में फिल्म बेल बॉटम की शूटिंग के लिए गए थे। फिल्म में अक्षय संग वाणी कपूर, हुमा कुरैशी और लारा दत्ता भी अहम रोल में नजर आने वाली है। फिल्म बेल बॉटम का निर्देशन रंजीत एम तिवारी कर रहे हैं। फिल्म को अगले साल 2 अप्रैल को रिलीज करने की तैयारी है। कहा जा रहा है कि अक्षय कुमार की फिल्म बच्चन पांडे 2021 में रिलीज हो सकती है। ये फिल्म साउथ की एक फिल्म की रीमेक है। फिल्म को फरहाद सामजी डायरेक्ट कर रहे हैं। इस फिल्म में अक्षय के साथ पंकज त्रिपाठी भी नजर आएंगे। इसके साथ ही कृति सैनन अक्षय के अपोजिट नजर आएंगी। वहीं इस फिल्म में अरशद वारसी अक्षय के दोस्त के रोल में नजर आएंगे। इस फिल्म को साजिद नाडियाडवाला प्रोड्यूस कर रहे हैं। अगस्त को रक्षाबंधन के मौके पर अक्षय कुमार ने अपने एक नए प्रोजेक्ट का भी ऐलान किया। उनके इस फिल्म का भी नाम रक्षाबंधन है। अक्षय ने बताया था कि अब तक के करियर में ये वो फिल्म है जिसे वे सबसे जल्दी साइन किए थे। ये फिल्म 5 नवंबर 2021 को सिनेमाघरों में रिलीज होगी। इसे आनंद एल रॉय डायरेक्ट करेंगे। हाल में ही अक्षय कुमार ने राम सेतु का ऐलान किया। इसकी शूटिंग 2021 में उत्तर प्रदेश में होनी है। फिल्म साल के अंत में या फिर 2022 में पर्दे पर नजर आ सकती है।
अभी इसकी रिलीज डेट तय नहीं हुई है। इस फिल्म के सिलसिले में अक्षय कुमार ने उत्तर प्रदेश के सीएम योगी आदित्यनाथ से भी मुलाकात की है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। बगल में लगे बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि हमसे निकलने वाली तमाम वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचे।